विल्कम तो ओल माई डियर फ्रेंड्स इन माई यूटूब चैनल सत्यांदर ग्यान संसार देखिए आज हम जो टॉपिक यहां पर डिसकस करने वाले हैं वो एंसे आइटी फर्स्ट एंसे आठी से 12 चैप्टर है मिन्रल नूट्रेशन देखिए तो दिखते हैं कि इस टॉपिक में क्या क्या कवर करना है मैथड मैथड्स टू इस्टिडी ओफ मिन्रल्स रिक्वार्मेंट्स औप प्लांट्स Essential Minerals Elements कौन कौन से हैं उनका डिसकस करेंगे Mechanism of Absorption of Elements और फिर इसके बाद Translocation of Solutes फिर इसके बाद हम डिसकस करेंगे इसमें Metabolism of Nitrogen तो इतना इस चैप्टर में में डिसकस करना है अब देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि Basic Needs of All Living Organisms are essentially the same They require macromolecules such as carboidate, protein and fats and water and minerals for their growth and development यानि कि अब हम बात करते हैं कि जो जीव हैं कोई भी जीव हैं उनकी जो मूलवूत आप सकता हैं होती हैं वे अनिवार रूप से एक समान होती हैं जो कि उनकी ब्रदी के लिए और उनके परवर्दन के लिए उनके विकास के लिए जो अड़ू होते हैं मैक्रो मॉलिक्यूल उनमें कार्वाइटेट फैट्स हैं मेनरल्स हैं और प्रोटीन्स हैं इनकी आप सकता होती हैं ठीक है तो जैसे कि आप जानते हैं फिर हम बात करेंगे कि इस चैप्टर फोकसेज मैनली ओन इन और इन और गैनिक प्लांट रियूटेशन वियरिन यू विल इस्टिडी दे मैथर्स ऑफ आइडेंटिफाई ऐलिमेंट इसेंशली तो ग्रोथ एंड डबलमेंट अप दा प्लांट and the criteria for establishing the essentiality यानि कि इस चैप्टर में हम जो इन और गैनिक न्यूटेएंट्स हैं इन और गैनिक प्लांट न्यूटेएंट्स हैं उनका फोकस किया गया इस चैप्टर में और जैसे कि पौदों की ब्रद्धी और उनके परवर्दन के लिए जो अनिवारतत हैं उनको पैंचा करेंगे ठीक है फिट के आए कि यू विल आल्सो इस्टीडी दा रोल ओफ एसेंसियल ऐलिमेंट्स देयर मेजर डैफिसेंसी सिम्टम्स एंड डा मैकनेजम ऑफ अब्जॉप्शन ओफ दीसेंसियल ऐलिमेंट्स एंड चैप्टर आल्सो इंट्रूस्ट यू ब्रीफली तो स इसमें अधियन करेंगे उनकी कमी से होने वाली लचषड और उनकी अवसुशड की जो क्रियाविदिय उसका अधियन खरेंगे इस साथभ ही साथ में सॉत मैं यहां पर जो नाइट्रोजन fixation है nitrogen इस्तरी करड़ है उसके महत का और उसकी जो mechanism है उसकी kriya विदी है उसका यहाँ पर अध्यान करेंगे इस chapter में तो देखिए method to study the minerals requirements of the plants यानि कि जो पौदों की खनिज की अनवारता है उसका यहाँ पर अध्यान की विदी जो है उसका हम अध्यान करेंगे यानि की method to study the minerals requirement for the plants पादपों की खनिज अनवारता की अध्यान की यहाँ पर जो विदी है उसका में यहाँ पर अध्यान करने जा रहे हैं तो इनकी हम सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो एक गैनिक हैं जिनका की नाम है जूलियन वान सेक्स ठीक है तो इन्होंने क्या किया था एक प्रॉमिनेंट जर्मन बॉटनिस्ट हैं डिमॉन्स्टेटिट फॉर्ड फॉर्स्ट ताइम दा प्लांट कुड बी ग्रोन तू मैचुरिटी इन डिफाइंड न्यूटियंट सॉलिशन इन पादवों को ऐसे बिलियन में ऐसे पूसक बिलियन में गोल के उगाया जाता है तो यह टक्निक जो है हाड्रोपॉनिक्स कहलाती है जल्द समौर्दन तकनीक कहलाती है सबसे पहले जो वैग्जानिक थे जर्मन पादवित थे जिनका नाम है जूलियन सेक्स 1880 में उन्होंने सर्वत हमें परदर्शित किया था कि पौदों को मिर्दा की अनफुस्थिती में उनके पोसक बिलियन के गोल में वयस्क अवस्था तक उगाया जा सकता है तो जब पादवों को मिर्दा के अनफसित में घोल में बिलियन के पोसक बिलियन की घोल में इनको हम उगाते हैं तो पादवों को पोसक बिलियन की घोल में उगाने की यह तकनीक जो होती है The technique of growing plant in the nutrient solution पोसक बिलियन की गोल में पादपों को उगाने की यह यह तक्नीक होती है इसको हम हाईडरोपोनिक्स बोलते है Complete absence of soil यहाँ पे soil नहीं होती है जिब कि यहाँ पे पोसक बिलियन होता है Since then A. Number of improvised method has been employed to try and determine the mineral nutrients essential for plant The essential of all these methods involve the culture of plant and soil free defined mineral solution These methods require purified water and minerals nutrient salts तो क्या है कि इसके बाद कई उन्नत विदियां प्रियोग में लाई गई कई विदियां प्रियोग में लाई गई इसके बाद जिससे पादपों के जिससे पौदों के खनेजों की पोसक की जो अनवारता है उसको तै किया जा सके उसको समझा जा इसके इसके बाद सभी विदियों के प्रियोग का ये निसकरश पादपों को मिर्द भी हीन पोसक दी जल और पोसक में उगाना है' है यानि के लिए इसके लिए क्या हो सकता होती है मैधर डिक्वाइर फॉर दा प्यूरिफाइड वाटर सुद्ध पानी और मिन्नल निट्रेंड्स जो होते हैं पोसक खने जह उनकी आफ सकता होती है इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो मिर्दा भीहीन और पोसक पदार्थों की सब्सक्री में इनको जो उगाने की तकनीक होती है वो हाड्रोपोनिक्स कहलाती है ठीक है तो इसके बाद हम बात करते हैं कि कि आफ़र सीरीज अप एक्सपेरिमेंट संपेरिमेंट इन वीच दरू रूट्स और प्लांट्स वर इमर्जद in a nutrient solution and wherein an element was added removed or given a varied concentration a mineral solution suitable for suitable for plant growth was obtained by this matter method essential elements were identified and their deficiency symptoms discovered कि इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो स्रंखला बद प्रयोग किये गए उसके पस्चात जो पौदों की जड़ों को पोसक बिलियन में उगाया गया उसके एक तत्त को डाला गया और हटाया गया और विविन सांद्रताओं विविन अलग-अलग इस प्राप्त के लिए जो प्यूक्त था जो कि ये बिलियन इस वीदी के द्वारा अनुवार तत्तों को पहचाना गया और और उनकी कमी से होने वाए लच्छोडों की खोज की गई इस तरीके से इस तरीके से बाइस में था इसेंचिल एंडिमेंट्स भर इडेंटिफाइड और डिफेस इंट्वेश्य के दिश्कोबर इस तरीके से हैट्रोपोनिक्स एज पीन सक्सेश्पली इंप्रेड आइड टेक्निक्स फॉर दा कॉमर्सिली प्रोडक्शन ओफ वेजिटेबल सच तोमेटो सीटलेस कोकॉम्बर एंड लेटिवस इस तरीके से जो यहां पे टमाटर है और जो सीटलेस कोकॉम्बर है और लेटिवस की यहां बैपारिक उत्पादन के हुथ यह तक्निक उप्योग मर्दन की जो तक्निक थी यहां से हम कह सकते हैं कि हैड्रोफनिक्स सक्सेफुली इसन चीजों को गाया गया इट मस्ट भी एफसाइज देट न्यूट्रिन सॉलुचन मस्ट भी एड़केंट्री एरेटिट तो हम कह सकते हैं कि ध्यान देने योग बात याए कि पौदों की के लिए पोसक बिलेन को थो इस परिधिक है तरीके से हम कह सकते हैं कि आप देखें तो इस तरीके से जो इहां पर टमाटा रहा और प्रकोंस लिसके आया गया ठीक है तो आप देख सकते हैं किस तरीके से कि न्यूट्रेंट का कल्चर डाइग्राम में दिया गया थैंकि फॉर वाचिंग इस वीडियो मिलेंगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिएंद बन दिमातर में